कि आज मैं एक और रही की लेकर आई हूं इस से पहले मैंने जो है उनल覺 के दो आले मूरब्ब की रेशिपि के साथ ले Onirk से कर दी तो आउले को आप किसी अगार औरी पर खौना आ predator घ्यार ड़ बेस्पीज जो बनती हैं जो इसे आइटम से बनते हैं वो भी बहुत स्वाधिश्ष्ट होती है तो आज जो है आउले का हम अचार बनाएंगे जो आप एक बर बनाएंगे और महीनों तक इसे जह है इसका स्वाध ले सकते हैं और आउले के फादे तो बोलीए तो आँखो के बालों के लिए एंटी ओपसिदेंट का ये काम करता है कैंसर के लिए इवें काम करता है इसके अनगीनत जो है इसके फायदे होते हैं तो आप अपने खाने में जरूर ही आउले को सामील करें और आभी तो खैर ठंडी का इंटर का सीजन है तो आपको असानी से मिल भी आओले की बना चाहा जो है। अर बिल्कुल ऊत्र भार्ती आपि अपने में इसाइप से टेहर करूं सब्सेवा करें तो सबसे पहले यहां पर आधा के अपके जी आर। हमें अफ्र लेश से ब़कश कर लिए है। तो इसमें आउले के दूड़ने दाल देंगे तेक 10 मिय तक भी एक बॉले से एक दमेन दोटा़ मिटना पर बंणकरे । और इसे जो है निकाल के दुसरे बर्तर में रख लेंगे ताकि ये अच्छे से जो है खंडा हो जाए तक तक जो है हम मसाले जो है उसको थोड़ा रोश्ट कर लेंगे तो यहां पर जो है यह सौफ है और सौफ जो है मैंने एक टेबल इस्पून लिया है मतला एक बड़ा सब्सका means mo mo dot max यहार जीरा जो है एक टेज़ कौन अधर यह पीली शरसों जो है और यह पीली सर्छोद्ट एक टीशकोण इन सारे चीजों को जो है हम थोड़ा सा रोंश्ट कर लेंगे 2 में फलेम कौाफ कर लेंगे और यह थिसे मिक्सर कि और यह अराम से इसी निकल जाता है आप चाहे तो ऐसे होल भी यूज़कर सकते थे लेकिन अचारव मेरे ख्यासे वेस्ट भी थोड़ा हो जाता कि कि अकर कि छिब सो कम ठाना है तो पूरा अचार देना पड़ जाता है तो इस तरह से जो है छोटे छोटे पीसेस और इसमें अच्छे से जो है मसाले जो भी हम डालेंगे इस पैसेस वह अच्छे से जाएगा अब इसमें थोड़ी से जो है नमी तो रहती है क्योंकि अभी ठंडा करके रखा इसे और थोड़ी से तो जो सबसे पहले जो है अचार जो है बिल्कुल इसमें मौश्चर नहीं होना चाहिए मौश्चर होने के वाद से जो है अचार फ्राब हो जाता है तो इसे जो है आप थोड़ा सा फैला के फैन की निसे रख देंगे तो इसके अंदर का पानी एक्ष्टा है वह भी सुख जाएगा और बाकी जो थोड़ी बहुत अगर मौश्चर नहीं जाता है तो वह आगे के प् कि दरम हो चुकाया तो सबसे पहले जो हम इसमें थोड़ा सा जो है हीं डालेंगे थोड़ा से हीं डालने के बाद जो है फ्रेंट्स यहां पे जो है हल्दी है एक टीश्पून के बराबर है यह हल्दी पौडर डालेंगे और हल्दी पौडर डालने के साथ ही फ्रेंट्स य तो इन सब चीजों को पहले हमें अच्छे पे चला लेना है दून रहा है तो तक यह हरी मिच जो है 6-7 मैंने पीसस रही है तो इसे हरी मिच को क्या करना फेंस आप बीच से भी काड़ सकते हैं लेकिन यहां पे जो है मैं यह हरी मिच को थोड़े थोड़े आधे-ाधे कट लग अगहा जोगी तो इससे सारे मिच को अहीं काट लिए और यहां पे जोगे मिच को मिच के अंदर एड़ दे 시청े अब यह पास सातने अट जो है वो चुका है तो अब यहां पे जो है लाल मिश पॉर्डर जो है हम वह एड करेंगे एक टीजपून के बरावर है तो यह लाल मिश पॉर्डर डालेंगे और यह अजवाइन है फैंस अजवाइन को मैशा से हाथ पे लेकर इसको फ़रा सा टिए एक सची लाव हुआ तो अब जो और यह जो है इस हमाणा टीजवा प्ल्म के और रखा था वह अब शाले कर देंगे अ यह भी अलगर भीत राशे हमादर बिल्कुं त्यार हो उल्ब्लेश हो गया तो ऑचरोंगे यह पर खोलेंगे और इहां पर जो हैगे एक टीस्पून काला नमक जो है स्वाद बहुत अच्छा आ जाता है तो एक टीस्पून काला नमक पास्थ डाल देंगे नगे इस उछिछों के कैसा के टेक्स्रेटन सीते समस्क्राइब। सब्सक्राइब डिक्टा जलूर आपको यह दिखाओंगे इस थे देखें अघображ होने के इसटेने के हैं कि आइया, जहना किया है को ााइस स्वाद ले सकते हैं इसा लिए सब्क्रेल बीजार ब hobby खोने मंगतों अच्छाथ पतली अच्छार बनींगे ग्यानी। सब्सक्राइब करें ताकि अगले नोटिफिकेशन आपको प्रापर मिलता रहे थांक्स फॉर वोचिंग इस्टे सेफ इस्टे हैपी